फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सुपर टेस्टी और सुपर हेल्दी सिर्फ पाँच मिनट में रेडी हो जाने वाला एक एनर्जी ड्रिंक। सुपर रिफ्रेशिंग शरबत बना रही हूँ, बेहद टेस्टी होता है। ये एक बार बनाइए और साल भर तक आप इसको स्टोर करके रख सकते हैं। जिन लोगों को सर में दर्द की शिकायत रहती है वो सुबह एक गिलास दूध के साथ इस शरबत को बनाकर पीजिए तो पूरा दिन रिलैक्स रहेंगे। इसके अलावा अगर हम इसको रेगुलर यूज़ करते हैं तो हमारी आंखों की रोशनी भी ये बढ़ाता है। तो चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं आज की मज़ेदार Recipe. लेकिन हाँ, इससे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। यहाँ पर मैं दो तरह की सौंफ यूज़ करूँगी, एक बारीक सौंफ और एक मोटी सौंफ। बारीक सौंफ को हम लखनवी सौंफ भी कहते हैं। इसके अंदर बहुत अच्छी खुशबू होती है, मिठास होती है और ये सौंफ खाने में बहुत टेस्टी भी होती है। दोनों सौंफ को हम बराबर मात्रा में ही यूज़ करेंगे फ्रेंड्स। दोनों सौंफ को यूज़ करने से इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है क्योंकि दोनों का कॉम्बिनेशन एक बहुत ही बढ़िया फ्लेवर देता है। अगर आपके पास दो तरह की सौंफ ना हो तो आप एक ही तरीके की सौंफ भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने थोड़ी सी काली मिर्च भी ली है फ्रेंड्स, और इसका टेस्ट और भी बढ़ाने के लिए मैं यहाँ पर ऐड कर दूँगी बीस से पच्चीस छोटे वाली इलायची भी। फ्रेंड्स यहाँ पर मैं देसी मिश्री का यूज़ करूँगी। मिश्री का यूज़ करने से इस शरबत का बेस्ट रिजल्ट हमें मिलेगा फ्रेंड्स। मिश्री के यहाँ पर बड़े-बड़े टुकड़े हैं तो इसलिए पहले मैं इसको ओखली में क्रश कर लूँगी। देखिए फ्रेंड्स, हमारी मिश्री अच्छे से क्रश हो चुकी है। अब मैं इसको एक प्लेट में अलग से निकाल लूँगी क्योंकि इस मिश्री में धागा भी होता है तो मैं इसके जो धागे हैं वो अलग कर लूँगी। मिश्री को हमें फाइन पाउडर बना लेना है, इसलिए मैं इसको पीस लूँगी फ्रेंड्स। यहाँ पर मैंने मिक्सी का जार लिया है फ्रेंड्स, इसमें जो क्रश की हुई मिश्री है मैं ऐड कर लूँगी और इसको फाइन पाउडर में मैं रेडी कर लूँगी। तो फ्रेंड्स पाउडर हमारा रेडी हो चुका है। अब मैंने यहाँ पर एक स्टेनर लिया है और इसमें मैं इसको छान लूँगी। तो चलिए फ्रेंड्स नेक्स्ट स्टेप की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर जो मैंने सौंफ, काली मिर्च और इलायची रखी थी, अब उसको भी मैं एक जार में पीस लूँगी। यहाँ पर आपको एक बात का ध्यान रखना है फ्रेंड्स कि कभी भी सौंफ और मिश्री को एक साथ मत पीसिएगा, वरना आपका जार ख़राब हो सकता है। दोनों को अलग-अलग पीसिएगा और बाद में मिक्स कर लीजिएगा। देखिए सौंफ का कितना अच्छे से पाउडर रेडी हो चुका है। अब इस सौंफ के पाउडर को भी स्टेनर की हेल्प से हमें छान लेना है। फ्रेंड्स मेरे बताए गए सारे स्टेप को आप फॉलो कीजिएगा, तभी आपका saunf ka sharbat जो है अच्छा बनेगा। इसीलिए बिना स्किप किए हुए पूरी वीडियो आप ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए पाउडर ये छन चुका है फ्रेंड्स। अब हमें क्या करना है कि जो हमने सौंफ का पाउडर रेडी किया है इसको और जो हमने मिश्री का पाउडर रेडी किया था उसको भी मिक्सी के जार में ऐड कर लेंगे और अब इसका फाइन पाउडर बना लेंगे। तो फ्रेंड्स हमारे शरबत का मिक्सचर रेडी हो चुका है। अब हमें इसमें कुछ नहीं करना है, सिर्फ हमें ग्लास लेना है, उसमें इस मिक्सचर को ऐड करना है। यहाँ पर मैं ऐड कर दूंगी चिल्ड वाटर। यहाँ पर मैं आपको दोनों तरीके की शरबत बनाकर दिखा रही हूँ, पानी से भी और दूध से भी। तो यहाँ पर मैंने पहले ठंडा पानी ऐड किया था फ्रेंड्स, और उसके बाद मैंने यहाँ पर ठंडा दूध भी शरबत में ऐड कर दिया है। इसको मिक्स कर लूँगी और इसमें ऐड कर दूँगी आइस क्यूब्स भी। तो फ्रेंड्स रेडी है हमारा रिफ्रेशिंग सॉफ्ट ड्रिंक। आप इसको एंजॉय कीजिए और बनाइए और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मुझे बताइए कि कैसा बना। अगर आपको मेरी Recipe पसंद आए तो please do like, share and subscribe my channel. Thank you friends, enjoy your day.